हेलो दियर स्टुडेंट वेलकम बैक ओन सेकेंट टो यूटूब चेनल तो अगर आप उन दोनों वीडियो को अभी तक आप नहीं देखाओ डिटेल स्लेवस एनलाइसिस नहीं देखाओ तो जाके यूटूब के प्लेलिस में चेक आउट कर सकते हो प्लेट दोनों वीडियो को आप लोग देख सकते हो अब मैं ऐसा क्यों वो देखने के लिए उन दोनों वीडियो को रिजन है डियर स्टुडेंट रिजन सिंपल सा ये है कि अगर आप टर्नर का या फीटर का या फिर आप मसिनिस्ट का सिलेवस को देखोगे तो आपको पता चलेगा 85% से लेकर 90% जो syllabus है वो common देखने को मिलेगा मैं अगर आप लोग को इसे पहले दोनों वीडियो में आप लोग से discuss करा था जो पहला मैंने बता था feeder का तो feeder का complete जो आप लोग का syllabus है ना वो common रहता है turner में सिर्फ एक chapter को छोड़ के या फिर एक topic को छोड़ के वो क्या था वो आप लोग का था NC and CNC machine नC and CNC machine जो है वो turner में एक extra आप लोग को देखने को मिलता chapter जो आप लोग को feeder में देखने को नहीं मिलता है similarly अगर बात करें हम लोग machinist का जिसके बारे में आज हम लोग detail wise syllabus का discussion करेंगे सबसे पहले में आप लोग को बताऊंगा important सारे वो chapter या topics then हम लोग detail wise जो officially आप लोग को syllabus मिला है वो सब topic के बारे में हम लोग देखने वाले हैं हर एक chapter और उससे related जितने भी उसमें topic पुछा जागा सब के बारे में detail wise discussion करने वाले हैं तो मैं बता रहा था अगर मैं machinist का बात compare करता हूँ किस से? feeder से और turner से तो यहाँ आप लोग को तीन ऐसा new जो chapter है वो देखने को मिलेगा क्या है वो chapter? क्या common है? और क्या आप लोग का अलग देखने को मिलेगा feeder से और turner से? इसके बारे में इस complete हम लोग वीडियो में discuss करने वाले हैं और यहाँ पर मैं आप लोग को पहले बता देता हूँ यह TCS conductor आ रही है exam को कोन करा रही है? TCS तो TCS exam जल्दी भी लेती है पहली बात हो fast करती है exam process को तो आप लोग का जो यह exam है CBT2 का exam यह आप लोग को number में first या second week में देखने को मिल जाएगा पहला बात दूसरा बात इसका pattern यह अलग pattern होता है railway का जितनी भी जम लिया गया था LP technician वेगरा का या फिर हम मैं बात करता हूँ गुरूबडी वेगरा का ओ TCS ही ली थी and ITA का अगर मैं बात करता हूँ तो ITA वाले student को मैं 3-4 बेच को पढ़ा चुका हूँ और उनलोग को job दिला चुका हूँ तो मुझे पता है कि TCS किस तरह का frame करती है question को कहा कहा से question पूछा जाता syllabus के किस किस topic से question पूछा जाता है तो मैं आप लोग उसी तरह से complete design करके course को पढ़ाने वाला हूँ तो यहाँ पे आप लोगो जो मिलेगा authentic real आप लोगो current जो TCS का pattern उस pattern पे मैं आप लोगो बताऊंगा आसान और simple भसा में है आप लोगो समझा जागा फिगर वाई आप लोगो समझाएगा complete आप लोगो पढ़ाया जागा उसी तरीके से तो चिली डियर स्टूडेंट फिलाल हम लोग discuss करते हैं आप लोग का मसीनिश्ट का क्या रहने वाला syllabus तो सबसे पहले में आप लोगो बताऊंगा वो सभी important chapters जहां से question पूछा जाता है देन हम लोग इसके बाद complete बताने के बाद मैं आप लोगो detail wise syllabus भी दिखाने वाला हूं जो कि सभी जैसे आप लोग का मालोग पाला आप लोग का chapter है इसका इसमें क्या-क्या सब टोपी पूछा जाएगा second जो आप लोग का chapter है इसमें कौन-कौन सा सब टोपी पूछा जागा वो भी discuss करेंगे तो वीडियो में बने रहेगा A to Z सभी चीज आप लोग को बताऊंगा TCS का pattern कैसा question पूछा जाता है कहा किस-किस chapter से आप लोग को question हने वाला है सब चीज बताएंगे और last में आप लोग को जो course में मिलने वाला है किस तरह से मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा क्या-क्या-क्या चीज मिलेगा सब बताने वाला हूं तो वीडियो में बने रहेगा तो देखो सबसे पहले अगर मैं बात करता हो dear student पहला chapter या topic जो आप लोग को मसिलिशन में देखने को मिलता है वह आप लोगा क्या introduction and occupational safety and health अब देखो dear यह अगर मैं देखो इसमें से अगर बात करूंगा ना तो टोटल आप लोग को common देखने को मिलेगा first chapter, second chapter, third chapter, fourth chapter, fifth chapter, six हो गया, seventh हो गया, eight हो गया, nine हो गया, ten हो गया यह जितने भी आपको 10 topic यह chapter देखने को मिलेगा same आप लोग को देखने को मिलेगा turner में भी और feeder में भी पले आपको बता देता हो क्या common और क्या uncommon है जो common नहीं रहने वाला है अब बात करते हैं यहाँ पर 11th number का यह जो 11th number का आप चेप्टर देखने को मिलेगा किसमें machinist में जो आप लोग को ना तो turner में देखने को मिलेगा ना feeder में देखने को मिलेगा तो अगर आप इसमें हो machinist में होता आपको extra यह chapter पढ़ना पड़ेगा न बात करते हैं 12 number तो common है यह आप लोग को दोनों में देखने मिलेगा feeder में भी और आप लोग को turner में भी अगर बात करते हैं 30 number का limit fit common property of metal common heat treatment common यह बात करते है 60 number यह जो 60 number देखे रहो ना यह भी common है किसे common है? turner में यह आप लोग का common है बट यह आप लोग का फीटर में common नहीं है, अगर मैं बात करता है ना फीटर में, देखो दिध्यान से समझना, फीटर में and turner में, तो फीटर and turner में जो एक ही topic है, जो आप लोग को common नहीं देखने को मिलता है, वो आप लोग का है, ये chapter, that is your NC and CNC, और ये किस में है, ये आप लोग को पढ़ना पढ़ेगा turner में, ये पढ़ना पढ़ेगा आप लोग को turner में, ये फीटर में नहीं है, फीटर में नहीं है, टरनर में है, लेकिन अगर बात करें मचिनिस्ट में, तो मचिनिस्ट में भी है, अब बात करते हैं, आगे, अगर ब मसिनिस्ट का बात करता हूं तो एक हो गया 11 नंबर का एक हो गया आपको 17 नंबर का और एक हो गया 18 नंबर का यह जो तीन आपको को चप्टर और टोपिक देखने को मिल रहा है यह सिर्फ और सिर्फ आप लोग को देखने को मिले का मसिनिस्ट में ही बाकि जितने भी आप आप लोगो एक सेकंड ठीक है मुझे डिलीट करना था आप लोग का यह सभी चीज़ ओके देखो one by one करके हम लोग यहां पताते हैं अगर बात करते हैं फर्स्ट वाले में सर क्या पढ़ने को मिलेगा तो as you know that occupational health यानी health और safety हो गया आप जहां पे भी काम करते हो तो वहां पे आप लोगो health से related और safety से related precaution आप लोगो अपनाना पढ़ेगा चुकि आप लोग नियो कमर होगे तो आप लोगो यह चीज़ पता होना चीए कि मैं कैसे अपना जान को पहली बात बचाऊं health को किसे बचाऊं इसके लिए boot पहनना पढ़ेगा सूज पहनना पढ़ेगा अलग कभी कभी system failure हो जाता है कभी main आप लोग का current जो है वो गड़ बढ़ा गया तो यह सब चीज से related common चीज़े पता होना चाहिए जो हम लोग इस topic में पढ़ने वाला है कि ताकि आप लोग measuring कर सको marking कर सको कोई भी चीज़ हम लोग बनाते हैं cutting tool वेकरा बनाते कटिंग करते हैं टेपल ट्रेनिंग करते हैं drilling करते हैं लेथ मसिन में धेल सरा operation होता है तो उन सभी चीज में आप लोग को major करना पड़ता है कि सही जितना हम लोग बनाएं जितना length का moving करने के लिए depth cutting करने के लिए learning operation करने के लिए धेल सरा के लिए आपको करना पड़ेगा तो यह तो basic चीज़ होगे आगे बढ़ते हैं आगर मैं फोर्थ नमबर का बात करो तो workshop and foundry tools तो बहुत सारा साथ टूल है जो यूज करना पड़ता workshop में हम लोगो और foundry foundry में जैसे बात करें कास्टिंग करते हैं अलग अलग तरह काम लोग सेफ ढालते हैं अगर वक्षोप में बात करेंगे तो drilling करते हैं welding करते हैं तो इन सभी चीज में टूल यूज करते हैं जिसे welder tool हो गया welder holder device हो गया इसके अलवाए बात करेंगे बहुत सारा और भी equipment tool हो गया जो support कर करने का काम आता है holding करने का काम आता है तो इन सभी टूल के बारे में आप लोग को पता हो चाहिए वह सभी इस चेप्टर में पढ़ेंगे आगे बात बढ़ते हैं फिप्त नमर का तो बात करते हैं यहाँ वर्क होल्डिंग डिवाइसे कुछ आप लोग का supporting device होता है accessories होता ह एंड आप लोग का device जो यह सभी device होता ना उनके बारे में आप लोग को knowledge होना चाहिए फिर बात करेंगे लेथ मसीन का very very important mother of all machine कहा जाता है क्यों क्यों क्योंकि इसमें आप लोग धे सरा operation कर सकते हो धे सरा अलाग अलाग अप लोग का devices हैं machine है जिसमें एक ही काम होता है ले इसलिए लेथ मसीन mother of all machine कहा जाता है इसमें हम लोग planning कर सकते हैं taper turning कर सकते हैं gear cutting कर सकते हैं learning operation कर सकते हैं समझाय कि नहीं planning कर सकते हैं तो भेल सरा operation इसमें करना पड़ता है तो लेथ मसीन का पार्स देखेंगे head stock हो जाता, tail stock हो जाता, bed हो जाता, carrys हो जाता, tool post हो जाता ये सभी post उसका parts उसका क्या-क्या function होता अलग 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 तो सेपर प्लेनर एंड स्लोटर यह हम लोग पाइनल काम जब मेरा कोई भी def цाफ Ten टूल बना रहें सिंगल कोई गतिकन के जोय घुड़ करते समझ आ किन तो EA आप लोका वो हम लोग cutting tool बनाने का अलाग लोग material है ये भी आप लोग को पढ़ना पढ़ेगा तो मालो cutting tool मेरा बन के ready हो गया अब उसको बनने के बाद उसको हम लोग final touch देने के लिए planning करते हैं तो हम लोग पढ़ेंगे shaping करते हैं slotting करते हैं तो यह सब चीज करना पढ़ता है और और भी बहुत साड़ा यूज है यह चीज़ देखेंगे jigs picture क्या होता सर jigs and picture holding and support device होता है मालो किसी चीज को मालो यह आप लोग का single point cutting tool है यह आप लोग को लगाना थ्री जो चोक या फोर्जो चोक में लेट मसीन के अब उसको hold करने के लिए कोई चीज़ जो जाए ना पकड़ने के लिए और सपोर्ट करने के लिए similarly casting करते डिलिंग करते हैं रेमिंग करते हर जगा पे support and holding devices का जोरोत पड़ता है तो उसी को हम लोग बोलते जीक्स और फिक्षर तो यह चीज दे पढ़ेंगे हम लोग इसमें फिर बात करते हैं लिमीट का टॉलरेंस का फिट्स का यह क्या होता है यह हम लोग लिमीट और ट खोड़ा चोटा रेकेंगे इतना पार्ट हम लोग देंगे यह मैं आप लोगों सम्झाओंगा किस तर से काम करता है लिमीट फिर्शंट टॉलरेंट ताकि मालों कोई मालों 10 mm का हम लोग टाया का बनाना पार्स यहां पर चास्टिंग कर रहें सबल सपोस्टिंग कर रहें तरसे figure वाई आप लोगो समझाओं किस तरसे काम करता है फिर बात करता है metals का property of metal ओभी असली बात है फिर यहाँ पर देखो और एक आप लोग आजाएगा इसमें हम लोग पढ़ेंगे वनिया में इतना भी मसीन पार्त बना जाता है भी अजैटा में बना जाता है असे फिरस में नन फिर्श का ही बना जाता है में लोगे में С haben Adri में नहीं जाएगे मैंन किragen खेंटेउज्म भी हाने तो आप लोगा ओना हो आजाता है। जैसे एस क्या है Practition tuft होता है hard होता है brittle होता है ढेल सह फटीग होता है तो यह सब चीज जितने भी प्रपटी होता है मेटल का वह हम लोग पढ़ने वाले हैं फिर बात करने ही ट्रीटमेट जब कोई भी मेट्रियल या तो जो भी हम अब्जक्ट बनाना चाहते हैं वह बन के रिडी हो जाता है की लिए हम लोग क्या करते हैं heet treatment process करते हैं इसमें नोग क्या करते हैं heat करते गरम करते हैं फिर इसको cooling किया जाता है एर में या Water में or salt VAT में 온 करते हैं गरम करके कुल चरते हैं उससे इसका Greens होता ना ओर Refine होके फिर से नियोड know structure बनाता है जिसके इसका property इसकी इना स Cheng क्या इसका यूज होता खिस तर से इसको प्रियूग करतें क्या का पुर्परडिर होता है कितना पार्स होता कहां कहां पर यूज लए जाता अलग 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 पार्स में शब देखने वाल करते हैं तो अलग अलग तरह का सेमी लिक्विड का भी उसकर लाइब को बढ़ाया जा सके वह ज्यादा गरम ना हो और पिघल के कछतम समझा है तो अलग अलगतर का lubrication देखेंगे method देखेंगे फिर हम लोग बात करेंगे maintenance का जितने ही machine है सब को maintenance करना पड़ता है ताकि उसका life को बढ़ा जाए वो चीज़ देखेंगे आगया अगर बात किया जाए तो यह सब भी जितने मिने कहाना सब हो गया अब मैं बात करता हूँ अगर आप लोग को cbt2 का preparation कर रहे हो it instructor का and आप लोग machinist आप लोग का trade है तो आप लोग इसके trade को trade वाले जितने भी आप लोग lecture है वो आप लोग complete lecture मिल जाएगा live plus recorded मिलेगा for it instructor cbt2 तो आप इसको purchase कर सकते इसका fee अगर मैं बात किया जाए तो 3000 है अ आप लोग का course है वो सिर्फ और सिर्फ आप लोग को पंद्रा सो में मिल जाएगा तो जहीं फटाफट आप लोग क्या करना simply number यहां पर दिया गया कैसे आपको purchase करना है उसके लिए आप contact कर सकते हो call के थूभी और WhatsApp के थूभी आप लोग contact करके पता कर सकते इसके बारे में and complete detail पता कर लेना, fee, कैसे आप लोग को pay करना, कैसे आप purchase करते हो और फटा-फट आप लोग course को खरीद के और पढ़ाय को start करो मैं अब लोगों पहले बता देता हूँ, TCS contact करा रही है और मैं 3-4 बेच को निकाल चुका हो पढ़ा के, 3-4 बेच को निकाल चुका हो मुझे पता है कि कैसे पढ़ाना है और मैं gate, ssc.je, मैं लभक पास 7 साल से पढ़ा रहा हूँ और बहुत सारे ssc.je वाले student को मैं पढ़ा चुका हूँ, ssc.je, rrb.je, senior section engineer का, gate वाले student का, ese का और ITA का अगर बात करता हूँ, तो ITA वाले student को 3 बेच को मैं निकाल चुका हूँ तो मुझे पता है और TCS को मैं बहुत टाइम से पढ़ा रहा हूँ, TCS का पेटर्न का मैं पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे पता किस तर का पेटर्न आप लोगो पुछा जागा, तो each and everything को काफी आसान बासा मैं आप लोगो समझा जागा, जाए पर्चेस कीज़े course को and पढ़ 52 अगर आप लोगा branch mechanical production है, तो आप लोग इस master course को ले सकते हो, यहाँ पे आप लोगो क्या मिलेगा, live and recorded में बेच आप लोगो complete मिलने वाला lecture wise, PDF में आप लोगो मिल जागा, one to one को भी दिकत रहेगा, तो tutor से आप लोग talk भी कर सकते हो, अगर इसका फीक आप में बात करता तो 6,000 है, बट अभी आप लोग लेते हो, तो सिर्फ पर सिर्फ आप लोगो 3,000 में मिल जागा, इनकी 50% यहाँ पे भी आप लोगो off देखने को मिलेगा, तो जाइए इसको भी आप ले सकते हो, 50% off के साथ यहाँ पे आप लोग purchase कर सकते है course को, as you know that मैंने कहा ना, feeder का, turner क अगे बढ़ा जाए और अगर आप लोग, अगर आप लोग, अगर आप लोग मेकनिक डिजल यह मेकनिक मोटर यहाँ पिर मेकनिक मोटर वेहिकल में आप लोग आते हो, तो आप लोग इन सभी का master course purchase कर सकते हो, इसका fee अगर बात करेंगे, तो 10,000 है, but dear student, अगर आप अभी लेतो, तो 50% आप लोग को off देखने को मिलेगा, और सिर्फ और सिर्फ आप लोग 5,000 में complete course को buy कर सकते हो, for IT instructor CBT2, तो जहिए फटा-फट course को purchase करिए और पढ़ना को start कर आप लोग का exam जो हो, नोवर में देखने को मिल जाएगा, first या second week में, तो बिल्कुल भी time आप लोग को नहीं देती है, TCS, अब चलिए हम लोग detail wise आप लोग को syllabus में बताता हूं, जो मैंने बताया ना, ओसी चीज को यहाँ पे, सारे का सारा sub-topic दिया गया, जैसे सबसे प working condition रहे, industrial training रहे, है ना समझ आए कि नहीं storage का आप लोग को पता होना ची, soft skill, soft skill मतलब job area के बारे में, job का importance के बारे में, training के बारे में पता होना ची, safety के बारे में पता होना ची, general precaution जो हम लोग अपनाते हैं, industry में, soft floor में यो आप लोग को पता होना ची, fast aid, मैंने कहा ना, क जो भी electrical failure हो जाता है, system failure हो जाता है, दो को यहाँ पर कहा भी गया है, जैसे बात करेंगा, fire failure हो गया, आग कहीं लग गया, system failure हो गया, machine खराब हो गया, light ही cut गया, तो यह सभी चीज से related आप लोग को पता होना ची, इसके लाए importance housekeeping हो गया, good shopping practice हो गया, health and safety हो गया, उसके guideline हो यह सब चीज़ आप लोग को पता होना चीज़, इसके लाए basic understanding of hot work and जितने भी आप लोग का material equipment को कैसे handling किया जाए, यह आप लोग को पता होना चीज़, उसके बाद आजा था आप लोग को, मैंने कहा था instruments related, जैसे की linear measurement के लिए जो हम लोग जितने भी instrument यूज़ करते हैं, के लीपर हो गया, उन सभी का type देखेंगे, different different तरह का punch का बारे में बात करेंगे हम लोग, ठीके different तरह का hammer, यह थोड़ा के बारे में बात करेंगे, उसको कैसे use करते हैं, क्या description होता है, किस model से बना रहाता है, यह सभी चीज़ देखेंगे, फिर बात करेंगे, bench wise, bench wise जहां आप लोग सभी चीज़ के बारे में बात करेंगे, फिर hexo, जो आप लोग आरी आता, cutting करने के लिए, उसका क्या-क्या use होता है, अलग-लगतर का file के बारे में देखेंगे, file का element, उसका use देखेंगे, समझ आए कि नहीं, और measuring standard के बारे में बात करेंगे, चाह वो English standard है, या आप लोग का magic standard है, फिर बात करेंगे, अब लोग grinding machine के बारे में, उसका use, उसका use देखेंगे, उसका care कैसे करते है, वो सभी देखेंगे, marking करने के लिए कुर कुर सा tool का use करते है, tri square का बात करेंगे, ordinary depth gauge क्या हो जाता है, उसका कैसे care वेगरा करते है, cutting angle का बारे में बात कर प्लेट हो गया, auxiliary marking equipment हो गया, auxiliary marking हम लोग equipment उसकारते है, वी ब्लोक क्या होता है, angle plate क्या होता, parallel block क्या होता है, इन सभी का types हो गया, इन सभी का care हो गया, maintenance हो गया, सब चीज़ देखने वाले है, फिर बात करेंगे, drill का, tap die का, उन सभी का operation के बारे में बात करेंगे, application के बात क करेंगे, समझ है कि नहीं, फिर आप देखो, रीमर का बात क्या गया, अब रीमर, रीमर material ही उसके कितना types होता है, कितना parts होता है, कितना तरह का रीमर का procedure हम लोग अपनाते हैं, फिर वर्नियर height gauge का बारे में बात करेंगे, similarly इसका construction देखेंगे, इसका setting देखेंगे, इसका reading देखेंगे, care and maintenance देखेंगे, one year height gauge के बारे में बात करेंगे, फिर interchangeability में बात करेंगे, हम लोग अलग-अलग field के बारे में, limits के बारे में, definition के बारे में, types के बारे में, जैसे इसमें हम लोग बात करेंगे, limit gauge में बात करेंगे, तो आप लोग का होता, feet basic आप लोग का size होत होता है उसका हम लोग देखेंगे deviation देखेंगे high and low limit देखेंगे zero line देखेंगे tolerance देखेंगे tolerance zone क्या होता है allowances क्या होता है इन सभी का हम लोग fits and limit का standard देखेंगे फिर बात करेंगे वर्नियर calipers का parts उसका principle outside micrometer हो गया उसका parts के बारे में आप लोगा वर्नियर micrometer हो गया उसका care maintenance यूज फिर dial test indicator आ जाता है इन सभी का टाइस construction parts के बारे में फिर drilling आ गया अब drilling machine के बारे में drilling machine का types के बारे में इसका construction हो गया इसका pillar हो गया इसको कैसे हम लोग अलग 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 का Counter a board करते हैं यह counterpart can sacrifice करते है यह सबी क्या होता है sport facing क्या होता है तूल इसका नमिंक लेशर कैसे करते हैं drilling में Antwort कि क्या होता है drilling time का हम कैसे calculation करते हैं यह सब अधर बात करेंगे हम लोग अलग अलग अब और चीज़के बारे में जैसे उसका क्लास्पिकेशन देखेंगे समझाए की यहि быстр होँषे इसका क्लासेटेशन देखिएंगे समझाए कि निए आटकेरो बात करेंगे लग में बहुत realized के बारे में एक तो लाइफ के बारे में प्र They कटिंग यह सभी लैध मसिन का इस बात किया जा रहा है और आठोगोनल कटिंग होता है आकล Dontnag Um अध्या भाएजे भाएज़ दिवाइज सो गया फिर बात करेंगे वर्णियर वेवल प्रोटेक्टर करना चैपन करना आप बोरिंग करना बोरिंग करना समझाय की नहीं drilling करने के बाद learning मैंने का ना diamond safe हो जाता बोरिंग करेंगे तो haul किया जाता इस तर से तो यह सब चीज के बारे में पढ़ेंगे इसका इसन नेसेसरी देखेंगे फिर बात करें हम लोग taper का taper का अलग-अलग method के बारे में बात करेंगे हम लोग अगर मैं यहां पर बात करता हूं dear student तो फिर देखने वाले हम लोग क्या job holding devices जैसे voice हो गया claims हो गया वी ब्लॉक हो गया पैलल ब्लॉक हो गया slotting tool के बारे में बात करेंगे tool angle के बारे में इसका types के बारे में बात करने वाले हैं फिर coolant and lubrication मैंने का coolant बहुत important है अगर tool के life को increase करना तो coolant का मुझे यूज़ करना ही पड़ेगा फिर बात करने लोग मिलिंग मसीन के बारे में मिलिंग मसीन के बारे में introduction देखेंगे types देखेंगे construction देखेंगे parts देखेंगे समझाए कि नी feed mechanism के बारे में बात करेंगे अलग लग लग तरह का जो मिलर cutter होता है उन सबी के बारे में देखने वाले यहां पर देखो अलग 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 तरह का डिफिरेंटर का मिलर कटर उसका यूज उसका नोमिंक लेचर कैसे करते है यह सबी देखेंगे फिर मिलर का ऑप्रेशन देखने अलग लग तरह का चाहा प्लेड फेस हो गया एंगुलर हो गया फिर अपका फ़र्म हो गया स्लॉट हो गया गेंग हो गया समझा आप मिलिंग मधा डाउट कैसि करते तेहित करते हैं वो सब ही देखेंगे फिर जीक सेन फिक्चर का बात करें घीक सन्फिक्चर क्या था था सपोर्ट करने के लिए हम ध्रीक डिवाइस को हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं फिर यहाँ पे बात करेंगे हम लोग टर्निंग का वोई सभी चीज़ है लेट मसिन का यहाँ बात करेंगे लेट सेंटर का、 लेट डॉग का केज प्लेट हो गया, ड्राइविंग प्लेट हो गया फेस प्लेट हो गया, समझा इस सभी का यूज हो गया, मेंडरील हो गया, काफी इंपोर्टेंट, सब चीज के बारे में देखेंगे, फिर यहाँ पर आ जाता है, स्कूरू थ्रेड के बारे में बात करेंगे, आप लोग का स्कूरू थ्रेड क्या होता है, माइनर डायमेटर, इस डायमेटर, लीड डायमेटर, डाप अप कर, डाप अप थ्रेड, समझा है कि नहीं, यह सब देखने वाले हैं, फिर बात करेंगे ग्राइंडिंग का, ग्राइंडिंग का इंट्रोडक्शन देखेंगे, ग्राइंडिंग वील देखेंगे, बॉन्ड ग्रेड देखेंग लग लगतरा का हम लोग जो grinding वी उस करते हैं, वो सब चीज के बारे में बात करेंगे, फिर बात करेंगे हम लोग यहाँ पर क्या dressing का, types of dressing का, जो will में किया जाता, roughness value का, उसका symbol कौनकोर्स हो जाता है, फिर बात करें हम लोग surface grinding, ग्रांडिंग में surface grinding करते हैं, cylindrical grinding करते हैं, सब चीज देखेंगे हम लोग, अलग-अलग में हर वो topic जितने भी आप लोग आएगा, फिर बात करेंगे हम अगर हम लोग सेकंड यर में, तो सेकंड यर में हम लोग देखने वाले हैं, tools के बारे में, cutter के बारे में, grinding के बारे में tolerance grinding में, उन सब चीज के बारे में बात करेंगे, अलग-अलग यूज देखेंगे, parts देखेंगे, समझा है कि नहीं, micrometer वेगरा का, और सारा, micrometer आ जाता है, manometer आ जाता है, inside manometer आ जाता है, board dial, manometer आ जाता है, यह जितने भी आप लोग को है ना, अलग-अलग तरह का instrument होता है measuring करने का, फिर gauge आता है, अलग-अलग तरह का gauge देखेंगे, different between देखेंगे हम लोग, आप लोग का क्या होता है, measuring instrument, सब चीज के बारे में हम लोग यहाँ पर discuss करने वाले, rake का types देखेंगे, calculation देखेंगे, vernier, gear हो गया, tooth हो गया, spur gear, gear में भी अलग-अलग तरह का दिया है, फिर यहाँ पर इस तरह करते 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 हैं, हम लोग यहाँ पर आते वे जाएंगे, और पढ़ते वे जाएंगे, फिर उससे related safety वेगरा देखने वाले हैं, फिर NC-CNC machine के बारे में बात करेंगे, very very important, इसके कौन सा technology में काम करता है, क्या होता है, different between NC and CNC machine, CNC less machine क्या होता है, क यूज करते हैं, यह सभी चीज़ देखेंगे, feedback जो हम लोग देखेंगे, CNC machine का, कैसे यह काम करता है, कैसे control किया जाता है, समझा है कि नहीं, concept कैसे होता, coordinate, geometry कैसे इसमें work किया जाता है, tool holder वे गरा में, programming कैसे काम किया जाता है, sequence, format वे गरा कैसे बना जाता है, यह सभी देखेंगे, जिसे tool नोज radius हो गया, इसके लाए बात करेंगे, necessary क्यों होता है, cutting tool material कुण कुण सा यूज करते हैं, कोई भी material, चाहा हम लोग यूज करेंगे, ferrous metal का, या फिर नन फ्रेस का, चाहा है, SSS का यूज करेंगे, high speed steel tool का, या फिर हम लोग करेंगे, carbon steel tool का, या फि यूज करेंगे, सब चीज के बारे में, या फिर हम लोग करेंगे, cutting parameter देखेंगे, cutting speed देखेंगे, depth of cut देखेंगे, cooling material देखेंगे, tool wire देखेंगे, tool light देखेंगे, मतलब करने का मतलब हम लोग each and everything को हर एक topping में पढ़ने वाले हैं, इस तरह करके हम लोग देखने वाले हैं समझ आए कि नहीं, tool offset वेगरा हो गया, यहाँ पे हम लोग यह सबी चीज के बारे में बात करने वाले हैं, फिर यहाँ पे हम लोग देखेंगे, और क्या, safety related, हम लोग CNC में क्या-क्या safety रखने वाले हैं, वो सबी चीज देखेंगे यहाँ पे, समझ आए कि नहीं, feed वेगर ह समझ आए कि यहाँ चीज हम लोग यहाँ पे आप लोग को पढ़ाने वाले हैं, और कोई भी चीज यहाँ पे छूटे गा नहीं, इस चीज का आप लोग को ध्यान में रखना है, जो पढ़ाया जागा, each and everything को काफी अच्छी तरसे समझा समझा के, आसान भासा में आप इवस मैंने बताया, यह सलेवस आप लोग को पढ़ना है, तो परचेस कीज़े कोर्स को वहाँ से आप लोग को क्लास मिलना स्टार्ट हो जाएगा, and हम लोग मिलते हैं क्लास में, तब तक लिए गुडबाई, and God bless you all, कोई भी डाउट रहे तो कमेंट किजएगा, कमेंट मे मैं अगर आप लोग को कोई ऐसा पटिकुलर टोपिक में डिकत हो रहा तो उससे रिलेटेड आप लोग को वीडियो बनाया जाएगा, ताकि आप लोग को कोई भी इसू होना, मिलते हम लोग नेक्स पार्ट में, तब तक लिए गुडबाई, and God bless you all.